जितने भी मोबाइल users हैं उनके लिए एक वार्निंग जारी की गई है टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से। यानी मैं, आप और पूरे इंडिया में जितने भी लोग मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं उन लोगों के लिए ये वार्निंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप भी जानते हैं कि telecommunication regulatory authority of India ने अगर ये वार्निंग जारी की है तो इस वार्निंग में क्या कुछ नुकसान जो है वो आप लोगों को हो रहे हैं, इसलिए आप लोगों को इस खबर को ध्यान से सुनना है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि telecommunication regulatory authority of India ये कहता है कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम किसी को भी फेक मैसेज भेजें, फेक कॉल करें या किसी को भी अनआइडेंटिफाइड नंबर से ये कहें कि आपके आधार कार्ड का गलत इस्तेमाल हो रहा है। जबकि पूरे भारत में बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें आए दिन ऐसे कॉल्स आते होंगे, जिन्हें आए दिन ऐसे मैसेजेस जो हैं अपने मोबाइल नंबर पर देखने को मिलते हैं और जिन्हें ऐसा भी कहा जाता होगा कि आपके आधार नंबर पर एक फेक सिम कार्ड जो है वो इशू किया गया है, तो आप बताएं कि उस फेक सिम कार्ड से जो सिम इशू हुआ है उसे आपको रखना है या डिस्कनेक्ट करना है। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि TRAI यानी टेलीकम्युनिकेशन रेगुलेटरी ऑफ इंडिया लोगों को ये मैसेज दे रहा है कि हम ऐसा कोई भी मैसेज नहीं भेजते हैं, हम ऐसी कोई भी कॉल जो है वो आप लोगों को नहीं करते हैं। कुछ स्कैमस्टर हैं जो चंद रातों में अमीर होना चाहते हैं, वही आप लोगों को ऐसे मैसेजेस भेजते हैं और वही आप लोगों को अनआइडेंटिफाई या बाकी नंबरों से कॉल्स करते हैं और वो आपको ऐसा कहते हैं कि अपने आधार कार्ड की डिटेल्स जो हैं वो आप हमें दें, या ऐसा कहते हैं कि आपके आधार कार्ड से कोई एक सिम जो है वो इश्यू हुआ है जिसका गलत तरीके से कोई स्कैमस्टर जो है इस्तेमाल कर रहा है, और फिर वो आप लोगों को कन्विंस कर लेते हैं कि आप लोग जो है स्काइप पे उनसे बात करें। तो बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनके साथ ऐसा हुआ भी होगा और उन्होंने वीडियो कॉल पर जो है स्कैमस्टर से बात भी की होगी, लेकिन उसका रिजल्ट ये होगा कि चंद ही मिनटों में या कुछ ही दिनों में उनका खाता जो है वो खाली हो गया होगा। ऐसी एक खबर जम्मू के सोशल मीडिया पोर्टल पर भी रन हो रही थी कि एक औरत थी जिसने अपने आधार कार्ड को जो है वो लिंक करवाया था और आधार कार्ड को लिंक करवाने के बाद में उसके बैंक खाते से पैसे कटना जो है वो शुरू हो गए थे। तो आपको बता दें कि कुछ स्कैमस्टर ऐसे भी हैं जिनके पास आपके मोबाइल नंबर है, आपका मोबाइल नंबर सीधा आपके बैंक के खाते से जुड़ा है, उसके साथ आपका आधार भी लिंक है, तो बहुत आसान हो जाता है एक स्कैमस्टर के लिए कि उसके पास अगर आपका मोबाइल नंबर है, आपके मोबाइल नंबर से क्या-क्या चीजें लिंक है वो निकालना और उसके साथ छेड़छाड़ करना। इसलिए अब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल कभी भी किसी को कॉल नहीं करता, किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल को इतनी अथॉरिटी ही नहीं दी गई है कि वो किसी पर्सन को कॉल करे अनआइडेंटिफाइड नंबर से और कहे कि आपके आधार की वजह से आपका जो फर्जी सिम निकला है उसे बंद करना है या रखना है। अगर आपके साथ कभी ऐसा हुआ है तो वो कॉल जो है जरूरी है कि स्कैमस्टर नहीं किया होगा और आपको जो है नजदीकी साइबर पुलिस स्टेशन में जो है कंप्लेन दर्ज करवानी है। और national cyber crime reporting portal, cyber crime helpline number जो है वो आपको बताते हैं, लेकिन national cyber crime reporting portal पर ऐसी बहुत सी शिकायतें हैं, जब आप जाएंगे तो आपको ये पता चलेगा। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि telecommunication regulatory authority of India ने आपको वार्निंग दे दी है, आपको नज़दीकी साइबर पुलिस के पास जाके जो है कंप्लेन भी दर्ज करवानी है ताकि आपकी मेहनत की कमाई लेकर कोई उड़ ना जाए। और आगे मैं आपको बता दूं कि TRAI कहता है, यानी telecommunication regulatory authority of India कहता है, हम किसी को भी वेरिफिकेशन के लिए कॉल नहीं करते, डिस्कनेक्शन के लिए कॉल नहीं करते, ना ही हम अनलॉफुल एक्टिविटीज़ के लिए कॉल करते हैं जिस पर हमें शक होता है, हम उस मोबाइल नंबर को खुद ही बंद कर देते हैं। लेकिन आपको क्या करना है अब आप ये सुने, कोई भी आपको स्काइपे पर आने के लिए कहे, आपको स्काइपे पर नहीं आना, क्योंकि अगर आप स्काइपे पर वीडियो कॉल पर आएंगे तो आप उनके जाल में पूरी तरह से फंस जाएंगे, इसलिए किसी भी वीडियो कॉल पर आने से परहेज करें। आखिर में मैं आपको बता दूं कि आपको शिकायत कहां पर करनी है। TRAI कहता है कि आपको फ्रॉड लोगों की शिकायत कहां पर करनी है, उनके मैसेज के स्क्रीनशॉट कहां पर देने हैं, national cyber crime reporting portal पर, और इसकी वेबसाइट है www.cybercrime.gov.in पर जाना है। और जो हेल्पलाइन नंबर है रजिस्टर, आपको बता दें साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर है वो है 1930। 1930 को आप अपने दिमाग में नोट कर लें, कभी भी कोई ऐसा कॉल आए 1930 पर आप उसकी शिकायत भी दर्ज करवा सकते हैं।